नमस्कार साथियों, the dignity के यूट्यूब चैनल में मैं आशुतोष आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई में लगे होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Madhya Pradesh के अंतर्गत जो MPSI की वैकेंसीज हैं, जो 2017 के बाद से आज तक अभी तक देखने को नहीं मिली है और बहुत सारे विद्यार्थी, बहुत सारे पैशनेट बच्चे जो हैं जो एसआई की ही तैयारी करते हैं, वो सभी अभी बेचारे जो हैं वो आपका पूरी तरह से इस आस में बैठे हैं कि अब इस वर्ष जो है MPSI के द्वारा जो है उन्हें एक बहुत बढ़िया उपहार दिया जाएगा, एक बहुत बढ़िया आपका जो है वैकेंसी जो है वो उसे प्रदान की जाएगी। लेकिन जैसा कि अभी सूचना मिल रही है, जैसा कि आपके स्क्रीनशॉट्स जो है वो बाजार में चल रहे हैं, स्क्रीनशॉट्स आपका जो है वो इश्यूज हो रहे हैं, लीक हो रहे हैं, उसके अंतर्गत पता चला है कि MPSI का जो syllabus, पुराना syllabus था, अब उस syllabus को पूरी तरह से चेंज कर दिया जाएगा। आपका ये जो नया syllabus है इसमें लगभग आपका जो टोटल नंबरिंग होगी वो आपकी लगभग लगभग आपका जो है 100 नंबर का आपका फिजिकल होगा, 600 नंबर का आपका मेंस होगा और लगभग 100 नंबर के आसपास आपका जो है आपका प्री होगा। इसका मतलब अगर आप देखें तो 800 नंबर की टोटल गणित बैठेगी आपके MPSI को लेकर। अब कौन-कौन सी चीजें इसमें जुड़ी हैं, कौन-कौन से टॉपिक जुड़े हैं, हालांकि उनके सारी आपके स्क्रीनशॉट्स जो हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि विभाग में कई सारे ऐसे लोग होते हैं जो स्क्रीनशॉट्स शेयर कर देते हैं, लेकिन पूरे शेयर नहीं हुए, लेकिन फिर भी एक अनुमानता है आपको चीजें पता चल जाएंगी कि हाँ इस तरह से अब syllabus होने वाला है, आपको उस तरह से कमर कसना पड़ेगा। देखो क्या है, syllabus चेंज होने से पहले आपको ज्यादा समय नहीं मिलेगा, आप इस बात को पूरी तरह से ध्यान रखिएगा। आपका जो पेपर है वो पेपर आपके हो सकता है अक्टूबर से नवंबर के आसपास आपके सामने जो है देखने को मिल जाए, नोटिफिकेशन अभी आपके सामने आ जाए कुछ दिनों के अंदर अंदर, तो तैयारी पूरी रखिएगा। syllabus चेंज होने वाला है, अब चेंज होने से पहले बताना तो अनिवार्य है, लेकिन अभी तक ऐसा कोई नोटिफिकेशन गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आया, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और ये अगर आप एसआई की तैयारी कर रहे हैं या आपके मित्र एसआई की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए ये काफी महत्वपूर्ण हो सकती है। और वीडियो को शेयर भी करिएगा और अगर चैनल में पहली बार उपस्थित हुए हैं तो चैनल को लाइक भी कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हमारी न्यू वीडियोस आपको मिल सके। देखिए, अगर हम बात करें दोस्तों MPSI की, तो अभी मेंस का तो लगभग लगभग मामला जो है वो क्लियर हो रहा है कि जो मेंस है उसमें दो पेपर होंगे। कितने पेपर होंगे बच्चों? दो पेपर होंगे। पहला होगा दो घंटे का जिसमें दो खंड होंगे, दो पार्ट होंगे डेढ़ डेढ़ सौ नंबर के। दूसरा भी खंड आपका जो है वो 300 नंबर का होगा, मतलब 300 नंबर का एक पेपर होगा, दूसरा पेपर 300 नंबर का होगा, तो टोटल मेंस आपका कितने नंबर का होगा? 600 नंबर का होगा। अब यहां पर भी दो पार्ट होंगे, ए और बी कह सकते हो, एक या दो कह सकते हो। यहां पर भी दो पार्ट होंगे, ए और बी होंगे, और इन दोनों पार्ट के जो नंबर्स हैं बच्चों वो डेढ़ डेढ़ सौ नंबर होंगे। कितने होंगे? डेढ़ डेढ़ सौ नंबर, one fifty one fifty each होगा। अब यहां पर इन्होंने दिया है कि आपका ये जो पेपर होगा मेंस, ये डिस्क्रिप्टिव नहीं होगा, ये बात पूरी तरह से क्लियर रखिएगा। डिस्क्रिप्टिव मतलब आपको वहां पर प्रश्न लिखने नहीं पड़ेंगे, आपके जो प्रश्न होंगे वो कैसे होंगे, वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन।
ठीक है, आपको जो समय दिया जाएगा वो समय दिया जाएगा दो घंटे तीन सौ में से, ठीक है। प्लस इसी के साथ साथ अगर आप गलत उत्तर देते हैं तो वन बाई थ्री का आपका जो है माइनस मार्किंग रहेगी, मतलब तीन उत्तर अगर आप गलत देते हैं और एक उत्तर आप सही देते हैं तो आपके एक जो सही उत्तर है उसका आपके जो अंक है वो कट जाएंगे। बात समझ में आई है ना। और जो आप प्रश्न छोड़ देंगे उसका कोई भी आपका जो है ना तो ऋणात्मक होगा ना धनात्मक होगा, वो दोनों के बीच मतलब इक्वल है। तो ये पहला पेपर होगा जिसमें आपके दो भाग होंगे 300 नंबर का। उसके बाद दूसरा पेपर होगा, ये भी 300 नंबर का, सेम वही प्रोसेस होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, वन बाई थ्री आपकी माइनस मार्किंग होगी और अगर आपने कोई क्वेश्चन छोड़ दिया तो उसका मार्क्स ना तो जुड़ेगा ना तो घटेगा। और ये अपने आप में एक बहुत बड़ा बदलाव है दोस्तों। अभी तक आपका जो एसआई है उसका syllabus एकदम अलग था, अब जो एसआई का syllabus निर्धारित किया जा रहा है उसके अंतर्गत आपका मेंस होगा और वो मेंस भी कितने नंबर का होगा, 600 नंबर का होगा। अब 600 नंबर में आप इस बात को याद रखिएगा कि आपका जीके का या जीएस जिसे आप कहते हैं, उस जीएस के जितने सब्जेक्ट हैं वो सब यहां आए। आपका भारतीय संविधान आएगा, आपका इकोनॉमिक्स आएगा, आपका जो है इतिहास आएगा, आपका भूगोल आएगा, Madhya Pradesh का आपका जो है पूरा आपका ये जीएस का जो पार्ट है वो पूरा आएगा, क्योंकि आपका जो है 300 नंबर का पेपर बनाना है और डेढ़ डेढ़ सौ नंबर के दो खंड होंगे, तो आप स्वयं से समझ सकते हैं कि जितने भी जीएस के सब्जेक्ट हैं वो सब इसमें शामिल किए जाएंगे। ठीक है, अब देखिए यहां पर सीधा सीधा इन्होंने बताया है कि प्रारंभिक परीक्षा, अभी प्रारंभिक परीक्षा में क्या होगा। अब प्रारंभिक परीक्षा में दो तरह की बातें चल रही हैं। पहला कि या तो 100 नंबर की प्रारंभिक परीक्षा होगी या प्रारंभिक परीक्षा भी 300 नंबर की होगी। हालांकि उसका अभी तक स्क्रीनशॉट एकदम परफेक्ट नहीं मिला है, है ना, और इस कारण से हम उसके बारे में तो नहीं कह सकते कि भाई प्री कितने नंबर का होगा, लेकिन हाँ ये है कि प्री होगा या तो 100 नंबर का होगा या 300 नंबर का होगा, वो भी ऑब्जेक्टिव होगा और जीएस उसमें भी काफी अच्छा वेटेज लेकर चलेगा। ठीक है, अब यहां पर दिया गया कि देखिए ये जो मुख्य परीक्षा के दो पेपर हैं बच्चों, ये दो अलग-अलग सत्रों पर होंगे। अब समय कैसा होगा वो सब यहां पर बताया जाएगा समय आने पर। ठीक है, प्रत्येक प्रश्न पर अधिकतम 300 अंक होंगे जिसकी अवधि दो घंटे होगी, जो मैंने अभी आपको बताया। उसके द्वितीय चरण के अंतर्गत शारीरिक माप परीक्षण, शारीरिक दक्षता परीक्षण व साक्षात्कार होगा। मतलब ये आपका जो सेकंड टायर या सेकंड आपकी जो टायर है या टीयर है, इसके अंतर्गत आपका जो है जब आपका ये आप मेंस दे लेंगे, मेंस के बाद आपका फिजिकल होगा जो कि 100 नंबर का होगा। उस फिजिकल के बाद आपका जो है एक प्रकार से इंटरव्यू होगा। तो एक प्रकार से इसमें सब कुछ है, आपका फिजिकल भी है, आपका मेडिकल भी है, आपका इंटरव्यू भी है, आपका मेंस भी है, आपका प्री भी है। मतलब इस बार एमपीएसआई से एमपी सरकार पता नहीं क्या निकालना चाहती है।
मेरे अनुसार जो है एसआई का syllabus इतना हैवी करना एक प्रकार से उचित नहीं है। और ये भी तब जब 2017 के बाद से आपने वैकेंसीज अभी तक नहीं दी हैं, और अगर आप इस तरह का कोई बड़ा परिवर्तन करते हैं तो ये अपने आप में उन बच्चों के साथ अगर देखा जाए तो वो बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं उनके साथ एक प्रकार से ये विश्वासघात होगा, क्योंकि आपने कोई नया नोटिफिकेशन नहीं दिया है। आपको कम से कम एक वर्ष का तो समय उन्हें पहले से देना चाहिए था कि भाई ये नया syllabus आने वाला है। बहरहाल ऐसा कुछ अभी तो हुआ नहीं है दोस्तों। अब अगर चीजों की बात की जाए तो देखिए कुछ कुछ आपके जो है सब्जेक्ट तो सामने आए हैं मेंस में, जैसे एक भाग है जिसमें आपका देखिए संविधान का विषय है, और ये एक प्रकार से अगर आप देखोगे तो लगभग लगभग यूपीएससी में भी इसी तरह दिखता है, ठीक है। जब आप यूपीएससी या आईएएस का जो है syllabus देखते हैं, संघ लोक सेवा आयोग का syllabus देखते हैं, तो उसमें भी इसी तरह से भाग बटा होता है और उसमें भी संविधान के इसी तरह से विषय लिखे रहते हैं। अब इसमें देखिए संविधान का ऐसा कोई पॉइंट नहीं है जो इन्होंने छोड़ा हो, सब कुछ इसमें शामिल है, ठीक है, इंक्लूडिंग पॉवर्टी, है ना, गरीबी, हंगर वंगर सब कुछ इसमें शामिल है। मतलब संविधान का जितना आपका जो विषय है वो सब इस भाग में शामिल है। ये आपको पढ़ना पड़ेगा, ये आपके सामने प्रस्तुत होगा। अब ये प्री में होगा या मेंस में होगा ये आने वाले समय में पता चलेगा। ये द्वितीय प्रश्न पत्र जो है उसमें आपका करंट अफेयर्स होगा, आईआर होगा, प्रौद्योगिकी आर्थिक विकास होगा, विज्ञान प्रौद्योगिकी होगा, भारतीय अर्थव्यवस्था संसाधन होंगे, न्यू टेक्नोलॉजी जो है, पुलिसिंग, यातायात, नियोजन, गृह कीड़ा, मतलब जितना विषय ये जोड़ सकते हैं वो सारे विषय आपके सामने आपको मेंस में देखने को मिलेंगे। भाई तीन तीन सौ नंबर के दो पेपर बनाने हैं बच्चों, तो उसमें कुछ तो डालना पड़ेगा। भाई 300 नंबर अगर पर क्वेश्चन ये दो नंबर भी बनाते हैं तो भी 150 क्वेश्चन तो चाहिए, और अगर आप दो सेगमेंट बना रहे हैं तो पचहत्तर पचहत्तर क्वेश्चन चाहिए, एक सेगमेंट के लिए 75, दूसरे सेगमेंट के लिए 75। तो अगर आप एक एक नंबर का दे रहे हो तो, तो फिर आपको 300 क्वेश्चन चाहिए, और वो भी दो घंटे में बच्चे को सॉल्व करना है। अपने आप में ये एक प्रकार का बहुत बड़ा चैलेंज, ठीक है। अब देखिए आप सभी को ये चीजें हम कंटिन्यू कर रहे हैं। अभी एमपी पुलिस के आपके जो भी साथी या आप अगर एमपी पुलिस जो अभी 12 अगस्त को पेपर होने वाला है कांस्टेबल का, अगर आप वो पेपर देना जा रहे हैं और आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही है, तो देखिए मैं आप सभी को बता दूं कि हमारे द्वारा जो है dignity परिवार के द्वारा आप सभी की सहायता के लिए आपका जो है एक टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई है। देखिए आप सभी के लिए, क्योंकि आप बारह तारीख का आपका पेपर है, आप जितना ज्यादा टेस्ट लगाएंगे उतना ज्यादा आपका फायदा होगा, उतना ज्यादा आपका समराइज होगा, क्योंकि अब समय ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करने का है। तो आपके लिए आपका जो है the dignity परिवार के द्वारा एक टेस्ट सीरीज लॉन्च की जा रही है, जिसके अंतर्गत आपको लगभग लगभग 21 आपके टेस्ट जो है वो आपको प्रदान होंगे, और उसकी जो कीमत है वो महज मात्र 99 रुपीज होगी। तो अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेना चाहते हैं तो the dignity के नाम से हमारा ऐप है, आप उस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा और वहां पर आपको जो है ये टेस्ट सीरीज का जो सेक्शन है वो दिख जाएगा।
एमपी पुलिस कांस्टेबल वाला सेक्शन है। और ज्यादा से ज्यादा मेरी बात मानिए, आप अगर कांस्टेबल की भर्ती के लिए पूरी तरह से जोशो खरोश में हैं तो आपको टेस्ट सीरीज देनी पड़ेगी। ज्यादा से ज्यादा टेस्ट दीजिए ताकि आप अपना परीक्षण कर सकें कि भाई कहां तक आप पहुंचे। और एक बात और ध्यान रखिएगा, टेस्ट सीरीज में हो सकता है आपके नंबर कम आए, है ना, लेकिन उसमें घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि टेस्ट सीरीज ऐसी बनाई जाती है ताकि आपका एक ओवरऑल आपका जो टॉपिक है उन सबको कवर अप किया जा सके। लेकिन हाँ, आपको उसे एनालाइज सबसे अच्छे तरीके से करना है कि आपकी गलती कहां पर रह गई, ठीक है। उसी प्रकार से आपका दिल्ली पुलिस एसआई जो है वो भी आ चुका है, उसके लिए भी हमने आपका एक पाँच सौ निन्यानवे रुपए में आपका जो है कोर्स लॉन्च किया है, जिसमें आपको जो है जीके, रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश का कंप्लीट आपका जो है एकदम फुल पैकेज मिलेगा। क्लासेस आपकी लाइव क्लासेस भी आपको मिलेंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, पीडीएफ मिलेगा। ये कंप्लीट पैकेज आपको सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे मिलेगा। और अगर आप ये कहते हैं कि सर हमने तैयारी तो कर रखी है, तो आपके दिल्ली पुलिस के लिए भी हमने जो है टेस्ट सीरीज लॉन्च की है। हमारी टीम के द्वारा आपको टोटल दस आपके टेस्ट मिलेंगे निन्यानबे रुपए के अंतर्गत, जिसके अंतर्गत आपके जो हैं आपके छह टेस्ट सेक्शनल वाइज होंगे और उसके बाद चार आपके कंप्लीट टेस्ट होंगे। तो आप सभी ये टेस्ट सीरीज जो है हमारे द dignity ऐप से डाउनलोड या परचेस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब वापस आते हैं, मध्य प्रदेश की बात करते हैं। भाई ये देखिए, प्रथम प्रश्न पत्र, द्वितीय प्रश्न पत्र जो है ये बिल्कुल सेम वही है जो मैंने अभी आपको जस्ट बताया कि भाई प्रश्न पत्र कैसे होगा, मेंस कैसे होगा, है ना। आपका जो है इसके बाद कुछ इस तरह के टॉपिक्स और जोड़े गए हैं कि भाई खंड में आपका जो डेढ़ सौ नंबर का होगा, क्योंकि तीन तीन सौ नंबर के तो दो ने है ना, तो डेढ़ सौ नंबर का जो होगा उसमें आपका मैथ भी होगी, उसमें आपका पुलिस से संबंधित टॉपिक भी डाले गए हैं। अब ये प्री से है, ऐसा कहा जा रहा है कि प्री में जो पेपर होगा उससे संबंधित होगा, है ना। तो प्री में आपका जो है विकास और उग्रवाद के बीच संबंध, लोकतंत्र, पुलिस सेवाओं की भूमिका, तर्क और अंकों की व्याख्या, आधार संख्याएं मतलब सांख्यिकी, मैथ, रीजनिंग, ये सारी चीजें आपका जो है वो आपको देखने को मिलेंगी, है ना। और आपका अगर मैं कहूं कि मध्य प्रदेश सरकार जो है, अभी आपको पता होगा दोस्तों कि वर्तमान में आपके कई सारे आरोप सरकार के ऊपर लग रहे हैं और आप देख रहे हैं कि प्रशासन कहीं ना कहीं चूक कर रहा है, चाहे वो पटवारी का एग्जाम हो या अन्य एग्जाम हो। उसी प्रकार से अगर उसी चरण में आपका जो है एसआई के अंतर्गत इस तरह का कोई syllabus परिवर्तन किया जाता है, जो कि होने वाला है जहां तक समझ में आ रहा है, जितने भी आपके सोशल साइट्स हैं और जितनी भी जगह हैं वहां पर ये बताया जा रहा है, तो अगर ऐसा कोई परिवर्तन हो रहा है तो एटलीस्ट बच्चों को छः माह या सिक्स मंथ का समय दीजिए ताकि वो अपनी तैयारी मजबूत कर सके। क्योंकि आप इस बात को पूरी तरह से ध्यान में रखें कि दो हज़ार सत्रह के बाद से आपने एसआई की वैकेंसी नहीं दी है और अगर आप इतना बड़ा ड्रास्टिक चेंज एकदम से करते हैं तो जो छात्र हैं वो तैयारी किसी तरह से नहीं कर पाएंगे और ये आपके शासन के लिए भी नकारात्मक होगा। आप सभी कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप में से कितने विद्यार्थी कांस्टेबल का पेपर देने जा रहे हैं, कितने विद्यार्थी एसआई की तैयारी का जो है वेट कर रहे हैं, या कहा जाए तो एसआई का ये जो नोटिफिकेशन है उसका वेट कर रहे हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।